नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. मैं आज आपको दिखाने जा रहा हूँ NASCAR 9 HOLE CUP का How To Play Safe. तो चलिए दोस्तों, अभी आ गया है होल वन। इसमें मैं क्या करूँगा, थोड़ा कार्व करके शॉट को लूँगा। इससे क्या होगा, जितना हो सके मैं मारूँगा ज़ोर से, जा ताकि होल के जितना पास हो सके बॉल को पहुँचा पाऊँ। देखिए मैंने शॉट तो ले लिया है, अभी देखते हैं कितना पास जाता है। देखिए आ गया है होल के पास। अब मैं क्या करूँगा, मेरा जो दूस-, दूसरा जो शॉट मैं लूँगा उस पे मैं ट्राई करूँगा कि ईगल हो जाए। उतना आसान तो नहीं है, विंड बहुत ज़्यादा है, सेवन पॉइंट समथिंग है। अब देखिए उसके हिसाब से मैं मेरा बॉल के लाइन को एडजस्ट करके परफेक्ट शॉट लेता हूँ, फिर देखता हूँ क्या होता है। देखिए मैंने मारा तो परफेक्ट है, लेकिन देखते हैं होल में जाता है कि नहीं। नहीं यार, थोड़ा सा के लिए मैं चूक गया हूँ दोस्तों। अभी मैं क्या करूँगा, एक पॉइंट तो मुझे मिलेगा ही, मैं वो एक पॉइंट ले लूँगा। आप लोग भी एक काम कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर, ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक करके रखिएगा। और लीजिए ये आ गया दूसरा होल। इसमें क्या है, विंड का इतना ज़्यादा प्रेशर है, देखिए छः पॉइंट आपका विंड है। इसमें क्या है, अगर मैं ठीक से एडजस्ट करके आप लोग खेलेंगे नहीं तो बॉल राफ में जा सकता है। तो देखिए मैं कैसे विंड के साथ मेरे बॉल के जो ड्रॉप एरिया है उसको मैं एडजस्ट कर रहा हूँ, जहाँ बॉल टप्पा खाने के बाद राफ में न आए। देखिए ये तो मैंने ले लिया है परफेक्ट शॉट। चलते हैं देखते हैं कितना दूर जाता है। देखिए विंड, विंड इतना ज़्यादा है, मेरा बॉल बहुत आगे आ गया है। अभी मैं क्या करूँगा, धीरे से इसको होल में डाल के मैं एक पॉइंट इधर से भी ले लूँगा। इसके बाद आएगा आपका तीसरा होल। ये लीजिए, ये होल बहुत ही डिफ़िकल्ट है, ये थोड़ा टेढ़ा है। इसमें भी हम ज़ोर से मारेंगे और कार्व करके मारेंगे ताकि हमारा बॉल फेयर वे एरिया में रहे, ताकि हम दूसरा शॉट अच्छी तरह से ले सके। देखिए बहुत मुश्किल है, लेकिन आपको ये थोड़ा चांस तो लेना ही पड़ेगा।
देखिए ये हाँ राफ में पड़ने के बाद देखिए फेयरवे में चला गया। अभी मैं दूसरा शॉट लूँगा। ये दूसरे शॉट में क्या है, मुझे हवा बहुत सारा पीछे में ढकल रहा है। देखिए 7.3 के आसपास आपका विंड है, ये बहुत ही ज़्यादा है। अगर आप ठीक से शॉट नहीं खेलोगे तो आपका बॉल रफ में जाएगा या हैजार्ड में जाएगा। इसके लिए आपको अच्छी तरह के अच्छी तरह से आपको बॉल का पॉइंट, ड्रॉप पॉइंट ठीक करना है कि कितना विंड है और कितना आप आगे लेके खेलोगे इस बॉल को। अभी मैंने थोड़ा टॉप स्पिन लेके खेल रहा हूँ, देखते हैं क्या होता है। परफेक्ट तो शॉट ले लिया है। ओहो, थोड़ा सा इधर गिर गया, ठीक है कोई बात नहीं यार, नाइस ऑन में है। इधर से तो मुझे मैं दो पॉइंट निकाल ही लूँगा ईगल करके। देखिए आ गया मेरा दो, दो पॉइंट। ऐसे आप भी खेल सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। अब हम आ गए हैं चौथे होल पे। देखिए ये बहुत ही सीधा वाला होल है, कोई दिक्कत नहीं, आप बेसिक बॉल से भी खेल सकते हो इसको, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ लेकिन विंड देखिए, विंड 8.2, इसको एडजस्ट करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आप होल के पास पहुंच नहीं पाओगे। फिर आपका अगर नाइजॉन में भी बॉल रहेगा, बहुत दूर रहेगा, तो आपको फिर खेलने में दिक्कत आएगी। तो आप जितना हो सके होल के आसपास रखने का चेष्टा कीजिएगा। देखिए ऐसे हम कर लिए बॉल को, फिर हम इधर से भी एक पॉइंट ले लेंगे। तो क्या होगा, इससे टूर्नामेंट पे आपका जगह बनी रहेगी, आपको क्वालिफाई करने का मौका मिलेगा दूसरा राउंड पे। देखिए ये वाला होल भी बहुत डिफ़िकल्ट वाला है, ये शॉट ही आपको चुन के लेना पड़ेगा कि किधर से हम ले। देखिए बॉल को हम पूरा साइड स्विंग करवा लिए और हवा इतना ज़्यादा है, आगे मुझे ढकलेगा ढकेलेगा। 7.6 का, 8 का, 6 और 8 का आपका हवा चल रहा है। अभी उसी हिसाब से एडजस्ट करके मुझे खेलना पड़ेगा। देखिए मैंने खेल तो लिया है, अभी देखते हैं हमारा बॉल फेयर वे में रहेगा कि नहीं। ये होल 5 है, इधर से भी आपको 2 पॉइंट मिल सकता है, लेकिन ये जो दूसरा शॉट आपको खेलना है ये बहुत ध्यान से खेलना पड़ेगा। देखिए ये बहुत डिस्टेंस है, मैंने बैक टू लेके खेला है ये होल, उसमें क्या किया मैंने, बैट थोड़ा चेंज किया है, ठीक है। देखिए इसमें तो मैं जितना इसका टॉप टॉप स्पिन था, जितना भी था मैंने सारा ले लिया है और साइड में भी कर्व कर लिया हूँ, साइड स्पिन भी मैं ले लिया हूँ गेंद का। अभी क्या होगा, मुझे विंड के हिसाब से एडजस्ट करके ये शॉट लेना पड़ेगा ताकि हम फेयर वे या नाइस ऑन में जा सके। देखिए शॉट तो हमको लेना है परफेक्ट, हमने ले भी लिया, लेकिन देखते हैं बॉल पहुंच पाता कि नहीं। अरे गया, मैं तो गया, अरे बच गया, बच गया, थोड़े के लिए बच गया। देखिए बॉल तो फेयर वे में आ गया है। अभी इधर से मुझे विंड का देखिए फिर भी कितना विंड है इधर, 6.5। इधर से हमको होल में डालना है बॉल को। इसमें भी थोड़ा एडजस्ट आपको करना ही पड़ेगा, नहीं तो बॉल होल के पास से चला जाएगा, आपका दो पॉइंट चला जाएगा, आपको एक में ही संतुष्ट रहना पड़ेगा। देखिए फिर भी मैं ट्राई कर रहा हूँ, देखते हैं होल में जाता है कि नहीं। परफेक्ट शॉट तो ले लिया है, चलो चलो चलो, हाँ ये होल में चला गया। देखिए दोस्तों ये होल में आपका चला गया है। अभी आ गए हम सिक्स होल में। ये होल सिक्स इतना ज़्यादा डिफ़िकल्ट तो नहीं है, लेकिन आप अगर एडजस्ट करके नहीं मारोगे ना पहला शॉट, तो फिर ये राफ में जा सकता है। इधर उधर दोनों तरफ राफ है और हवा भी देखो कितना है। इतना हवा रहने से बहुत डिफ़िकल्ट होता है गेंद को, गेंद बहुत हिलता है इतना हवा पे। फिर भी चलिए देख लेते हैं कैसे शॉट को लेना है। आप तो देख ही लिए कहने मैंने एडजस्ट किया है। देखिए राफ में पड़ने के बाद मेरा गेंद फेयरवे एरिया में है। अब इधर से मैं सेफली दूसरा शॉट ले पाऊँगा, जो कि मुझे नाइस ऑन में डालना है गेंद को। इधर से तो ईगल करना बहुत ही टफ है, बहुत ही टफ। हमको इधर इधर से एक पॉइंट लेके ही संतुष्ट रहना पड़ेगा। अगर इधर उधर खेलने जाएंगे तो फिर रफ में गिरेगा और हमको पॉइंट नहीं मिलेगा इधर से। देखिए मैं ठीक से ले लिया हूँ, अभी चलता है, एडजस्ट करके मैंने दिया है। ये शॉट मेरा अच्छा नहीं रहा, बहुत ही गंदा वाला शॉट मैंने खेला है ये वाला। फिर भी ठीक है, हम नाइस ऑन में हैं, इधर से मुझे एक पॉइंट मिल ही जाएगा। चलिए देखते हैं इसके बाद वाले होल में क्या होता है। आप लोग अगर मेरे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, एजे ब्लॉग को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए आ गया है होल नंबर सेवन। ये सात नंबर होल में आप अगर थोड़ा सा एडजस्ट करके खेल पाओगे तो आपको Hole 1-9 हो सकता है। ठीक है, विन बहुत ही ज़्यादा है, लेकिन फिर भी अगर आप ठीक से खेलोगे तो आपको हो पाएगा। मैं भी ट्राई कर रहा हूँ Hole 1-9 करने के लिए, देखते हैं होता कि नहीं। देखिए विंड कितना ज़्यादा है, उसके हिसाब से मुझे एडजस्ट करना ही पड़ेगा। फिर हम ये परफेक्ट शॉट ले लिए। अभी देखते हैं होल में जाता है, जाता है कि नहीं। नहीं, बहुत ही पीछे रह गया है, लेकिन ठीक है, मुझे एक पॉइंट तो मिल ही जाएगा। आप लोग भी ऐसे ट्राई करते रहिएगा, आप लोगों को शायद हो जाए। मेरा नहीं हुआ लेकिन आप लोगों को हो जाए। ये आ गया होल नंबर 8। दोस्तों मैं एक बात बता दूं, इधर पे आप बहुत ज़्यादा ज़ोर से मारोगे तो बॉल राफ वे में जाएगा, बहुत ज़्यादा कर्व से मारोगे तो भी बॉल राफ वे में जाएगा। एकदम परफेक्ट, एकदम सटीक आपको खेलना पड़ेगा। इधर इधर पे आप, आप चूक गए ना, फिर और फेयर वे पे जा ही नहीं पाओगे, एक पॉइंट भी नहीं मिलेगा आपको। देखिए मैं कर्व से मार रहा हूँ, लेकिन थोड़ा सा एडजस्ट करके मार रहा हूँ। देखिए मैंने उतना टॉप स्पिन लिया नहीं, जब थोड़ा कम कर दिया। जितना हो सके फेयर वे में रहने का कोशिश कीजिएगा हर वक्त। इससे क्या होगा, आपका पॉइंट कम नहीं होगा, कम से कम एक दो पॉइंट तो आपको मिल ही जाएगा। जहाँ पे एक पॉइंट है एक पॉइंट, जहाँ पे दो पॉइंट है आपको दो पॉइंट मिल ही सकता है। देखिए ये वाला जो शॉट है ना, ये भी बहुत डिफ़िकल्ट वाला शॉट है। 8.5 का आपका विंड है। 8.5 विंड का मतलब बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। अगर आप इधर से ठीक से एडजस्ट नहीं करोगे तो बॉल आपका टपका खा के बैक स्पिन होके राफ में चला आएगा, या फिर बहुत ज़ोर से मारोगे तो टप्पा खा के ऊपर चला जाएगा राफ में। तो दोस्तों ये आपको बहुत देख के ये शॉट खेलना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं शॉट कैसा रहता है। हमने तो परफेक्ट किया है, अभी देखते हैं कहाँ जाता है। ये देखिए दोस्तों, ये बॉल एकदम बैक स्पिन लेके होल के तरफ जा रहा था, फिर थोड़ा घूम गया। अभी हमको इधर से और एक पॉइंट मिल जाएगा, जिससे कि हम और एक पॉइंट गेम कर पाए। अभी आ गया, देखिए ये है इस गेम का सबसे गंदा वाला होल, गंदा वाला एरिया। आप इधर से बहुत आपको अच्छा से खेलना पड़ेगा, नहीं तो आपको यहाँ से ईगल नहीं मिलेगा। ईगल नहीं मिलेगा तो आप दो पॉइंट पाए नहीं पाएंगे और आपका पॉइंट कम हो जाएगा गिनती में। तो इधर से ईगल करना बहुत ही ज़रूरी है, बहुत टफ भी है। देखिए मैंने तो खेल लिया है, आठ पॉइंट का विन था, आठ पॉइंट समथिंग का, मैंने तो खेल के फेयरवे में पहुंचा दिया है। अभी देखते हैं इसके बाद वाले शॉट में क्या होता है। अभी देखिए इसको मैं एकदम टॉप टॉप जो था मेरा एकदम टॉप स्पिन वो ले लिया है, बॉल का कर्व भी ले लिया है, बॉल का स्पिन भी ले लिया है। अभी एक एकदम ज़ोर से मारूंगा मैं, देखते हैं कैसा होता है। इसका कंट्रोल लेना बहुत ज़रूरत है दोस्तों। देखिए बॉल पहला टक टप्पा, दूसरा दूसरा टप्पा खा के फेयरवे में तो है। अभी हमको इधर से ईगल करना है। और हवा देखिए दोस्तों, पूरे बाप रे बाप, ये क्या है, सिक्स पॉइंट सिक्स का विंड है, बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। अगर एकदम परफेक्ट शॉट हम मारेंगे नहीं तो बॉल तो होल के पास से चला जाएगा या टप्पा खा के ऊपर से चला जाएगा। अभी देखिए हम एकदम से एडजस्ट कर लेते हैं, अच्छे तरह से देख लेते हैं, फिर ये शॉट लेंगे, एकदम परफेक्ट शॉट लेके हम देखते हैं ईगल होता है कि नहीं। चलिए दोस्तों आप भी प्ले कीजिए, देखते हैं। यस, मैंने ईगल कर लिया है।